हेलो एवरीवन, chopahiya Vahan के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। तो बताते थे काफी खुशी हो रही है, जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था कि नेक्स्ट जनरेशन बलेनो से रिलेटेड कोई भी नई इन्फॉर्मेशन आएगी सबसे पहले मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। तो कंपनी ने फाइनली नेक्स्ट जनरेशन बलेनो का टीजर लॉन्च कर दिया, जो हाल ही में आप अपनी वीडियो के अंदर देख रहे हैं। तो बड़ा एक फीचर देखने को मिला जो ना मैंने एक्सपेक्ट किया था ना आपने भी एक्सपेक्ट किया होगा। सेगमेंट में पहली बार new baleno के अंदर आपको हेडअप डिस्प्ले मिलेगा। काफी नए फीचर कंपनी ने ऐड ऑन किए हैं जो इस टीजर के दौरान हमें देखने को मिले। आज सारी बातें इस वीडियो में करेंगे, वीडियो के अंदर लास्ट तक बने रहिए। एक एक करके सारे फीचर्स की बात करेंगे, प्राइस वगैरह, और जो नई लॉन्च डेट भी कंपनी की ओर से आ गई है। पहले 10 फरवरी कंपनी की ओर से बताई गई थी, लेकिन जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि सेमीकंडक्टर चिप की जो शॉर्टेज चल रही है उस वजह से कंपनी पहले अपने प्रोडक्शन को बढ़ा रही है, उसके बाद में वो लॉन्च करेगी। तो पहले कंपनी ने 10 फरवरी बताई थी, लेकिन अब आपको जो लॉन्च डेट है new baleno की वो आपको मिलेगी 23 फरवरी, मतलब 23 फरवरी को आपको ये गाड़ी लॉन्च हो जाएगी। आप डीलरशिप पे जाके new baleno ले सकते हैं। अब सीधे इस वीडियो में बात करते हैं कौन कौन से नए फीचर मिलने वाले हैं। आपको हैरान रह जाएंगे, मैंने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि बलेनो के अंदर आपको इतने सारे फीचर्स कंपनी प्रोवाइड करवाने वाली है। तो एक एक करके सबसे पहले एक्सटीरियर के अंदर बात करें तो नई बलेनो अब आपको 5 से 7 नए कलर ऑप्शन के साथ मिलेगी। पहले भी ऑलरेडी कलर आते थे, प्लेन बलेनो का जो पुराना कलर था ब्लू कलर के अंदर बलेनो ज्यादा सेल्स होती थी। ऑल्दो ये maruti suzuki की पहली गाड़ी थी जो ब्लैक कलर के अंदर, जो सॉरी व्हाइट कलर के अंदर कम सेल्स होती थी और ब्लू कलर के अंदर सबसे ज्यादा। तो कंपनी हाल ही के अंदर नया कलर इंट्रोड्यूस करने वाली है, आपको 5 से 6 नए कलर देखने को मिलेंगे। अब एक्सटीरियर के बारे में बात करें तो आपको नई हेडलाइट मिलने वाली है। अगेन ये एलईडी रहेंगी, पहले वाली भी एलईडी थी, लेकिन अब आपको ये नई डिजाइन के साथ मिलेंगी। नया आपका फ्रंट बम्पर, रेडिएटर ग्रिल वगैरह सारे कुछ आपको नए मिलने वाले हैं। ऐसे रियर के अंदर भी काफी ज्यादा चेंजेस किया गया है। नए आपको टेल लैम्प मिलेंगे। पहले वाले टेल लैम्प आपको बूट्स पे एक्सेस नहीं होते थे, लेकिन अब वाले बूट पे भी एक्सेस होंगे, जो काफी स्पोर्टी लुक आपको प्रोवाइड करवाने वाले हैं। पीछे की ओर आपको नया बम्पर वगैरह मिलने वाला है। तो ऐसे एक्सटीरियर के अंदर ढेरों सारे चेंजेस किए गए हैं। अब आपको बेस मॉडल से ही पियानो ब्लैक फिनिशिंग के अंदर ओआरवी मिलने वाले हैं, जो पहले के मॉडल में आपको बॉडी कलर मिलते थे, नए आपको अलॉय व्हील मिलने वाले हैं। अगेन टायर साइज वही रहेगी जो पुरानी बलेनो के अंदर थी। और डोर विंडो गार्निशिंग की बात करें तो वो भी आपको चेंजेस की हुई मिलेगी। पहले वो आपको ड्राइवर डोर से लेकर आपको पैसेंजर डोर, पीछे के डोर्स तक मिलते थे, लेकिन अब उसको आगे की ओर बढ़ाया गया है, सी पिलर तक ले जाया गया है। तो काफी ज्यादा स्पोर्टी लगने वाली है ये जो बलेनो। अब जो ये मॉडल देख रहे हैं ये आपका एकदम बेस वेरिएंट रहने वाला है, जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। इसमें आप अंदाजा लगा सकते हैं जो डोर हैंडल है वो आपको ब्लैक मिलने वाले हैं, वो आपको कलर्ड भी नहीं मिलेंगे। और टॉप मॉडल के अंदर आपको क्रोम फिनिशिंग के अंदर डोर हैंडल मिलेंगे। ये जो फीचर्स हैं ये बेस मॉडल के हैं, तो आप बेस मॉडल में भी आपको कंपनी ढेरों फीचर देने वाली है। आप देख सकते हैं हेडलाइट भी आपको प्रोजेक्टर वगैरह मिलने वाली है।
आपको डीआरएल मिलने वाले हैं। तो कंपनी इस वाली बलेनो के अंदर ढेरों फीचर एड ऑन करने वाले हैं। इंटीरियर की बात करें तो आपको नया डैशबोर्ड कंपनी इस बार प्रोवाइड करवा के देगी। आपको पहली बार इस सेगमेंट में हेडअप डिस्प्ले मिलने वाली है, जो आज तक इस सेगमेंट की गाड़ी में कभी नहीं मिले। इंडियन मार्केट में हमने पहली बार देखी थी। इससे इससे अपर सेगमेंट की गाड़ी किया सेल्टोस के अंदर आपको हेडअप डिस्प्ले मिलती थी, जिसमें सारी मल्टी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती थी। अब आपको वो बलेनो के अंदर भी मिलेंगी, जो सेगमेंट की i20, Honda W R V, मतलब किसी भी गाड़ी में अंदर आपको नहीं मिलती है, लेकिन maruti suzuki की ओर से प्रोवाइड करवाई गई है। तो काफ़ी ये सेल्स को ज़्यादा इंक्रीज करेगी, एक काफ़ी अच्छा फीचर रहने वाला है। अब एक एक करके इंटीरियर के फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है ये आपको टाटा कार्स की तरह मिलेगा। आपने टाटा कार्स की कार्स में यहाँ पे देखा होगा, नए आपको एसी के कंट्रोल्स मिलेंगे। अब आपको फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग मिलेगा, जो आपको ऑलरेडी स्विफ्ट में आपने देखा है। स्टीयरिंग आपको लेदर रैप्ड और स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल मिलेंगे। नया आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलने वाला है, जो अगेन आपका एनालॉग रहेगा। डिजिटल बीच के अंदर आपको एक छोटी स्क्रीन डिजिटल के अंदर दी जाएगी, जिसके अंदर मल्टी इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। अगेन अब इस वाली बलेनो के अंदर आपको पेडल शिफ्टर भी मिलेंगे। अब हाल ही के अंदर मैंने ब्रेजा की वीडियो के अंदर भी बताया था कि आप, आप आपको पेडल शिफ्टर भी ब्रेजा के अंदर प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो काफी ज्यादा बदलाव नई बलेनो के अंदर देखने को मिले हैं। अभी तक हमें pictures ही मिली हैं, जब भी हमें गाड़ी मिलेगी तो मैं पूरा वॉक अराउंड रिव्यू सबसे पहले अपने चैनल पे आपको लेके आऊंगा। तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, आप मिस ना कर पाए, सबसे पहले मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। अब बात करें इंजन ऑप्शन की, तो यहाँ पे अब ये गाड़ी आपको सीएनजी के अंदर भी देखने को मिल सकती है। ऑलरेडी पहले नहीं आती थी, पहले आपको पेट्रोल और डीजल के अंदर आती थी, फिर बी एस सिक्स के बाद में इसको डीजल को डिसकंटिन्यू कर दिया गया, फिर अभी तक ये पेट्रोल के अंदर आती थी, लेकिन अब आपको जल्दी ये सीएनजी के अंदर भी देखने को मिलेगी। अभी तक इसकी सीएनजी की अभी आपको लॉन्च के टाइम ये सीएनजी के अंदर नहीं मिलेगी। लॉन्च होने के एक से डेढ़ महीने बाद आपको सीएनजी के अंदर कंपनी प्रोवाइड करवा के देगी। अभी तक सीएनजी में नहीं आएगी, सिर्फ ये पेट्रोल के अंदर आएगी। अब इसके प्राइस की बात करें जल्दी से, तो प्राइस इसकी ऑलरेडी वाली बलेनो से पचास से साठ हजार रुपये एक्सपेंसिव होने वाली है, जो अभी बलेनो आ रही है। पीछे की ओर आपको sixty forty seat split, parcel tray वगैरह पहले भी मिलती थी। अब सबसे बड़ी बलेनो के अंदर सबसे ज़्यादा बलेनो क्रिटिसाइज की जाती थी अपनी सेफ्टी को लेकर, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इसकी खराब चीप क्वालिटी का इसके अंदर जो मटेरियल है यूज़ में लिया जाता था। अब कंपनी ने हाल ही में क्लेम किया है कि वो न्यू बलेनो के अंदर स्ट्रॉन्गर स्टील यूज में लेंगे, जो एन कैप के अंदर फाइव स्टार रेटिंग लेके आ सके। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा ये पैकेज होने वाला है न्यू बलेनो का। अगर आप भी न्यू बलेनो लेने की सोच रहे हैं या फिर कोई और गाड़ी की क्वेरीज वगैरह है तो मेरी कमेंट बॉक्स में डालिए। मैं डेली वीडियो बनाता हूं, तो आपकी कमेंट क्वेरी है वो अगली वीडियो के अंदर आपकी जो क्वेरीज है उनको रिजोल्व करने का प्रयास करूंगा, आपको कमेंट के माध्यम से बताने का प्रयास करूंगा। तो मेरी किसी वीडियो के अंदर आप कमेंट के डाल सकते हैं, मैं अगले दिन आपका उसका जवाब जरूर दूंगा। अब बात करें कुछ ऐसे फीचर की जो लोगों के मन में थे कि आपको नई बलेनो के अंदर देखने को मिलेंगी। आपको लेदर सीट बिल्कुल इस गाड़ी के अंदर देखने को नहीं मिलेंगी, ये कंफर्मली है, एवं टॉप मॉडल के अंदर भी, क्योंकि कंपनी मारुति मार्केटिंग स्ट्रेटजी बहुत ज़्यादा करती है। उसको कस्टमर के बारे में, इंडियन जो कस्टमर है उनके बारे में पता है कि इंडियन बायर अगर आप लेदर सीट भी प्रोवाइड कराओगे तो भी वो सीट कवर उस पर लगाएंगे ही, इसलिए कंपनी कॉस्ट कटिंग के चलते नहीं देंगे, क्योंकि फिर गाड़ी की प्राइस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। हमने हाल ही में i20 का हाल देखा है, काफ़ी गाड़ी काफ़ी ज़्यादा ओवर प्राइस्ड है, तो लोग उसको लेने से डर रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। और दूसरी बात करें तो आपको रियर एसी वेंट्स भी नहीं मिलेंगे, क्योंकि मारुति की एसीज हैं वो काफ़ी पुरानी एसीज हैं और टेस्टिंग को बहुत ज़्यादा वो टाइम हो चुका है। सेम एसीज का जो पार्ट वगैरह है सेम आ रही है, आपको पुराने स्विफ्ट के अंदर भी वही एसीज मिलती थी जो अब वाली बलेनो के अंदर मिल रही है। तो एसीज भी आपको पीछे की सीट्स पर आपको रियर एसी वेंट्स नहीं मिलेंगे, आपको आगे ही मिलेंगे, क्योंकि इनकी एसीज इतनी ज़्यादा इफेक्टिव है। ज़रूर आपने हुंडई की गाड़ियों के अंदर भी देखा होगा, आई टेन वगैरह के अंदर भी आते हैं, लेकिन हुंडई की कुछ अलग मार्केटिंग स्ट्रेटजी रहती है। वो आई टेन के अंदर भी आपको वायरलेस चार्जिंग प्रोवाइड करवाती है, जबकि मारुति आपको 12 लाख की एस क्रॉस के अंदर भी वायरलेस चार्जिंग प्रोवाइड नहीं करवाती है। तो हुंडई और दो अलग अलग कंपनियों की अलग अलग मार्केटिंग स्ट्रेटजी रहती है। वहीं मारुति आपको बेस मॉडल के अंदर भी पीछे की वाइपर वॉशर डिफोगर प्रोवाइड करवा देती है, जबकि हुंडई आपको टॉप मॉडल के एक नीचे वाले मॉडल के अंदर भी आपको वाइपर वॉशर डिफोगर प्रोवाइड नहीं करवाती है। तो हर कंपनी की अलग अलग मार्केटिंग स्ट्रेटजी रहती है। कुछ लोग कहते हैं कि आई टेन के अंदर भी रियर एसी वेंट मिलता है तो उससे क्या प्राइस बढ़ेगी, क्यों मारुति नहीं देती है? तो भैया अलग अलग मार्केटिंग स्ट्रेटजी रहती है हर एक कंपनी की। तो कंपनी कॉस्ट कटिंग के चलते मुझे नहीं लगता बिल्कुल ही आपको रियर एसी वेंट्स देंगी। हुंडई कार्स की एसीज मारुति की एसीज के कंपेटिवली में काफ़ी इतनी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, हमने ये टेस्टेड भी किया हुआ है। मारुति की एसी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। आल्दो जो विटारा ब्रेजा सब फोर मीटर सेगमेंट के अंदर आती है वो बलेनो से उसका जो रूम है, इंटीरियर का रूम काफ़ी बड़ा है, फिर भी आपको रियर एसी वेंट्स नहीं मिलते हैं। तो और आल्दो वो का, काफ़ी ज़्यादा चिल्ड हो जाती है समर्स के अंदर। कल ही मैंने संडे के दिन क्यू एन ए की वीडियो बनाई थी, अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आई बटन के अंदर लिंक आ रहा है। अगर आपकी भी कोई क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स के अंदर डालिए, अगले ही दिन मैं वीडियो बनाऊंगा तो आपका रिजोल्व जो सवाल है उसका जवाब जरूर दूंगा। सो इसी प्रकार की और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए और बलेनो का जो वर्क अराउंड रिव्यू देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाइए, क्योंकि एक से दो दिन के अंदर हाथ जल्दी मैं वॉक अराउंड रिव्यू लेके आने वाला हूं। जब भी गाड़ी अवेलेबल हो जाएगी तो आप कहीं मिस ना कर जाएं। सो इसी प्रकार की और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।